सपासांसाद आजम खान के करीबी रिटायर्ड सीओ आले हसन एक बार फिर रामपूर के महिला थाना पहुंचे यहां SIT की टीम ने उनसे पुछताच की बता दे कि आले हसन पर रामपूर में लगबग चाउमन मुकद में दर्ज हैं आले हसन पर जहर अली इनिवस्टी के किसानों की जमीन पर जवरन कबजा कराने के आरोप हैं इनमें कुछ केस किसानों और कुछ मुकद में यतीम खाने मामले में घोसियाल मुहला निवासियों ने दर्ज कराये हैं इसके साथ ही कुछ मुकद में डूंगर पुरबस्ती निव वे कहा कि यतीम खाना और डूंगरपुर में जमीन कबजा कराने के आरोप के मामले में पूछताच की गई है सभी प्रसनों का जवाब दिया गया आले असन ने कहा कि फिर आना होगा क्योंकि बहुत सारे मुकदमें हैं जब किसी ने फाई आर लिखाई है तो पुलिस का काम है कि ठीक तरीके से उसकी जाच करना है काफी मुकदमें फिर आना पड़ेगा सर आप तो कुछ पुलिस के आफिसर है रिटाइड और काफी लंबे समय तक आपने सेवाई दिये रामपूर में लेकिन जो मुकदमे दर्ज हुएं उन सब चीजों को लेकर कोई ऐसे सवाल हुए जिससे आपकी कुछ लग रहा कि इस संबंद में अपर पुलिशा दिख्चकर अणुकुमार सिंग ने बताया कि आले असन से अजीम नगर कोतवाली गंज सिविल लाइन्स के विवेचकों ने अपने अपने मुकदमे में पूस्ताच की अभी पूस्ताच जारी है उनको सत्रे तारीक को विभिन विवेचको सिविल लाइन्स के विवेचकों ने अपने अपने मुकदमों में पूस्ताच की है अभी पूस्ताच जारी है और उनको सत्रे तारीक को विवेचकों ने अपने अपने मुकदमों में फिर से तलब किया है तो उस दिन उसे सम्मधित मुकदमों के बारे में और पूस्ताच क खबरों का सिसला जारी रहेगा देखते रही है जनप्रबाद नमस्कार